Focusing of Collector यह हम बूल सकते है Solar Focusing of Collector इसका जो Second Name होता है आपकी exam में आ सकता है वो आ सकता है Concentrating Collector क्या होता है Focusing मतलब Concentrate करना तो इसका Second Name हो जाता है Concentrating of Collector इसमें Solar के लिए हम बात करते है तो Solar Concentrating of Collector यह इक ही बात है हापे अब सबसे पहले मैं आपको यह diagram की help से समझा देता हूँ और फिर मैं आपको यहाँ पर read करके अच्छी से समझा दूआ देखे जितने भी मैंने यहाँ पर show किया हुआ है यह क्या है एक focusing collector है यहाँ पर क्या होता है एक receiver होता है यहाँ पर mirror होता है दो या दो से जादा है या 10, 20, 25, 30 भी हो सकता है जितने जादा आप यहाँ पर add करना चाहो फिर यहाँ पर होता है sun तो यह इन तीनों के combination से हम focusing collector को बनाते है अब इनके काम देख लेता है देखे sun क्या आगरता है यहाँ पर अपनी light को incident कराता है यहाँ पर mirror पर और encouragement कुछ इस तरीके से किया जाता है जो भी यहाँ पर sunlight आती है वो reflect होने के बाद में receiver के पास चले जाए तो यहाँ पर कहिना कही क्या काम हो रहा है यहाँ पर light को focus किया जा रहा है जो sunlight है वो यहाँ पर mirror पर गई mirror पर जाने के बाद में उस light को हम यहाँ पर focus करा रहे है receiver की side और receiver क्या है यहाँ पर main part यहाँ पर receiver ही है जो कि light energy को heat energy में change करता है यह एक special type का flat plate collector है मैंने आपको पीछे भी पढ़ाया है flat plate collector क्या होता है flat plate collector का work होता है sunlight को यह मैं बोल सकता हूँ solar energy को heat की energy में change करना तो इसका भी वही काम होता है यहाँ पर लेकिन यह एक special type का होता है उसमें क्या था पहले वाले में उसमें हम light को focus नहीं कराते थे लेकिन यह special type का है हम इस पर light को focus कराता है इसलिए इसका नाम है focusing of collector यानि कि जितने भी यहाँ पर light आहरी है और यह mirror के यहाँ पर आएगी mirror के यहाँ पर आने के बाद में यह mirror की help से यहाँ पर इसको focus कर देगा जिससे कि सारी की सारी हाँ पर light चले जाएगी और इसकी high intensity बन जाएगी जो यह light जा रिए है एक दम से ही एंट्रोड कि जाएगी सारी कि सारी यहां और जो हम यहां पर मिरर है हम इसका यहां पर कुछ इस तरीके से अर्रेंजमेंट करते हैं कि जिससे के आने वाले लाइट पूरी मिलाड कि आपर बोलते हैं और यहां पर bringing ट्रैकिंग हम अरिजमेंट करना पाँ जो हम उनिशिमेंट करते हैं Canadian पनपर गए यहां पिलू करते हैं हैं ट्रैकिंग हम एक हम संब् 이거 है यह हूं यह इससिट का ऩहां आ पर जब आपर सब्सक्राइगा और यहांपे जब इसका कैड़ 근처 साइट पे ट्रांसफर कर देगा लाइट को यह हम बोल सकता है पूरी की पूरी लाइट को यहाँ पे focus करा देगा तो इसका यही work होता है किसके help से करता है tracking arrangement करते हम उसके help से यह सब होता है अब हम इसकी क्या है जो हमारी solar collector होता है यह एक ऐसी device होता है जो solar radiation को high intensity के साथ collect करती है और कहां पर यहाँ पे energy absorbing surface पर जो यह है यह क्या कर लहाँ इसको absorb कर रहा है तो यहाँ पर क्या है energy absorbing surface है इसको हम receiver भी बोल सकते हैं और energy absorbing surface भी बोल सकते हैं और हम इसको यहाँ पे Spatial Type Flat Plate Collector भी बोल सकते हैं तो इसके यहाँ पे एक तरीके से तीन नाम हो गए अब Next देख लेता है, Next Point में है A Focusing Collector is a Spatial Type Spatial Form of Flat Plate Collector by introducing a Reflecting Surface between the Solar Radiation and the Absorption देखें, यहाँ पे इस Point में क्या बताया गया है जो Focusing Collector होता है, वो Spatial Type का Flat Plate Collector होता है जिसको Introduce किया गया है Reflecting Surface के द्वारा और यह कहाँ पे होता है, यह होता है Solar Radiation यानि कि जहाँ से Radiation निकल दी है Solar से और Absorption के बीच में, तो यह क्या है, Solar यहाँ से आया Solar Energy या Light आई यहाँ से, Incident हुई, और Receiver यह है तो इन दोनों के बीच में क्या है, यह है Reflecting Surface है यहाँ पे जो कि इसको Reflect कराने के लिए Use किया जाता है Sun से जो Light आई, यहाँ पे Incident होगी और इस Light को Reflect कराके यह Focus करा देता है Receiver की साइड पे Thus, यहाँ पे Next है, Thus A, Focusing Collector Consist of A Focusing Device, A Receiver and A Tracking System देखें, जो Focusing Collector होता है, यह Focusing Device से मिलकर बनाया जाता है यानि कि जो Focus कराती है Device Number One Receiver यह हो गया, Receiver फिर हो गया यहाँ पे Tracking Arrangement तो यह पूरा का पूरा यहाँ पे Receiver हो गया, यहाँ पे Tracking Arrangement हो गया जो कि Mirror को Rotate कराने का Work करता है तो इन पूरे System को Consist करके हम क्या बनाता है Focusing Collector बनाता है और Focusing Collector का मैंने आपको यहाँ पे दूसरा नाम बताई दिया Concentric Collector और हम यहाँ पे बात करता है Solar की तो Solar Focusing Collector भी हम इसको बोल सकता है और इसको बोल सकता है Solar Concentrating I hope आपको यह समझा रहा होगा तो प्लीज आप वीडियो को लाइक कीजिए आपके लाइक और सबस्क्राइबर से हमें यहाँ पे मोटिवेशन मिलता है